Hello everyone, welcome to EduMandala. आज जो हमारा टॉपिक है डिस्कशन के लिए वो है Covid's Impact on Learning. जब से Covid19 आया तब से हमारे जितने भी स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं या यूनिवर्सिटीज़ हैं, सब कुछ ही गवर्नमेंट ने बंद करा हुआ है। अ, कोई एजुकेशन के लिए जो भी इंस्टीट्यूशंस हैं वो खुले हुए नहीं हैं, जिसकी वजह से बहुत बुरा इम्पैक्ट पड़ रहा है लर्निंग सिस्टम पे, एजुकेशन सिस्टम पे। और इसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट अगर हम कहें तो छोटे बच्चों पे पड़ रहा है, क्योंकि उन्होंने अभी तक स्कूल नहीं देखा है, वो स्कूल में कभी गए नहीं हैं, वो वहाँ के रूल्स एंड रेगुलेशन से इत्तेफाक नहीं रखते हैं, उन्हें वहाँ की कोई नॉलेज नहीं है। और बच्चों का तो यही है, अगर स्कूल जाते हैं तो पढ़ते हैं, घर पे रहते हैं तो वो पढ़ते भी नहीं हैं। तो इसकी वजह से काफ़ी बुरा इम्पैक्ट हमें देखने को मिल रहा है। आइए जानते हैं हम इसके बारे में। तो अभी हाल फिलहाल में ये चीज़ नोटिस में कैसे आई, तो जो annual status, status of education report है जो प्रथम एजुकेशन फाउंडेशन कराती है, ये काफ़ी एक पुराना सर्वे है जो हमारी कंट्री में किया जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है क्योंकि ये एक रेंज प्रोवाइड करती है इंसाइट्स, अपने इंसाइट्स को लेकर on the level of foundation learning at elementary level. तो एक सर्वे में ये पाया गया कि जो Covid19 के Covid19 pandemic की वजह से जो India है उसका नेशन, नेशनल एजुकेशन सिस्टम जो है वो लिम्प बैक कर रहा है और जो गवर्नमेंट स्कूल में स्टूडेंट्स हैं उनकी संख्या बढ़ती जा रही है और प्राइवेट स्कूल में जो एनरोलमेंट्स हैं वो कम होती जा रही हैं। टेन ईयर लो एनरोलमेंट देखा गया है प्राइवेट स्कूल के एनरोलमेंट्स में। तो और इसकी वजह से क्योंकि अब स्कूल में बच्चे जा नहीं रहे हैं तो इसकी वजह से जो प्राइवेट ट्यूशन क्लासेस हैं उनके ऊपर डिपेंडेंसी जो है स्टूडेंट्स की या पेरेंट्स की काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। और तो in the context of the pandemic the ASER Center switched its focus to the access of learning opportunities in 2020 and in its latest report released on Wednesday. Headline numbers क्या हैं अब? अब इन रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग जो ये नंबर्स हमें दिखा रही हैं उससे हमें देखने को मिल रहा है कि क्लियर शिफ्ट हो रहा है from private to the government schools. Two twenty eighteen में गवर्नमेंट स्कूल में जो sixty four point three percentage की इनरोलमेंट्स थे, जो ट्वेंटी ट्वेंटी में sixty five point eight percentage हो गए और ट्वेंटी ट्वेंटी वन आते सेवेंटी पॉइंट थ्री परसेंटेज हो गए, यानी कि एक फाइव परसेंट का जंप हुआ है जो कि बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। और जो प्राइवेट स्कूल में एनरोलमेंट थे वो कम होते चले गए। ट्वेंटी ट्वेंटी में ट्वेंटी एट पॉइंट परसेंट कम हुए थे और ट्वेंटी फोर पॉइंट फोर परसेंट हो गए हैं वो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, तो ये भी बहुत ज़्यादा है। और ए एस ई आर के अकॉर्डिंग जो गवर्नमेंट स्कूल में ये जो एनरोलमेंट्स हैं ये टू थाउजेंड सिक्स से कम ही होते जा रहे थे। ट्वेंटी एटीन में आके सिक्सटी फाइव परसेंट पे रुक गए थे, जो एनरोलमेंट्स थे वो सिक्सटी फाइव परसेंट थे, लेकिन अभी जो हमने परसेंटेज में जंप देखी है वो फाइव परसेंट पॉइंट्स की, जो काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंट है।
अब ये कुछ न्यूज़ क्लिप्स हैं जिसमें डाटा है, ये देखते हैं। जो चार्ट वन है इसमें आप देख रहे हैं percentage of children with access to access to the smartphones. अब स्मार्टफोन्स जो हैं वो पहले कम लोगों के घर में थे, अभी ज़्यादा लोगों के में हो गए हैं। लेकिन देखिए फर्स्ट से सेकंड ग्रेड के जो स्टूडेंट्स हैं उनके घर पे sixty four point nine percent बच्चों के घर पे स्मार्टफोन्स हैं, लेकिन एक्सेस किन कितनों के पास होता है ऑल द टाइम 19.9%, कुछ टाइम के लिए 40.8% के पास है, और बिल्कुल ही एक्सेस नहीं है बच्चों के पास 39.3%। तो इस डाटा के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कि जो स्मार्टफोन एट होम उसका परसेंटेज तो फिर भी ठीक है, ऑन एवरेज वो ठीक है, सेटिस्फैक्ट्री हम कह सकते हैं कि एक हद तक, लेकिन जो एक्सेस है ऑल द टाइम वो कम है, 23, 27, 35.4, और समटाइम्स है वो थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया है और नो एक्सेस के लिए भी कम ही है। तो ये कुछ सेटिस्फैक्ट्री डाटा नहीं है क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं और बच्चों की पढ़ाई इस वैसे ही अफेक्ट हो चुकी है, और जब ऑनलाइन क्लासेस भी अटेंड नहीं कर पा रहे हैं तो उनकी स्टडीज़ और भी ज़्यादा अफेक्ट हो रही हैं, and that too not in a good way. Chart two, challenges faced by the teachers. अब परसेंटेज फेसिंग चैलेंजेस 70.2 टीचर्स जो हैं चैलेंज फेस कर रहे हैं। अब चैलेंज किस किस चीज़ के? लो अटेंडेंस का है 29.1%, children unable to catch up 65.4%, बच्चों को समझ में ही नहीं आता कि टीचर पढ़ा क्या रहा है। कनेक्टिविटी इश्यूज भी काफ़ी देखने को मिलते हैं कि नेटवर्क नहीं आ रहे हैं, जिसकी वजह से जो बच्चे हैं क्लासेस अटेंड नहीं कर पा रहे हैं, तो वो 22%। Percentage of children who receive help from family members. अब जैसे जैसे ग्रेड्स बढ़ रहे हैं वैसे वैसे जो चिल्ड्रन को फैमिली मेम्बर्स से हेल्प मिल रही है उनका परसेंटेज भी सिग्निफिकेंटली कम होता जा रहा है। अब ये चार्ट फोर है जिसमें ये दिखाया जा रहा है कि कितने परसेंट बच्चों ने आज तक इन पर्सन क्लास अटेंड ही नहीं की है। तो देखिए जो गवर्नमेंट स्कूल है उसमें स्टैंडर्ड वन में thirty nine point six percentage बच्चों ने अभी तक कोई इन पर्सन क्लास ही अटेंड नहीं की। Thirty four point nine percent students जो स्टैंडर्ड सेकंड के हैं उन्होंने आज तक कोई इन पर्सन क्लास अटेंड नहीं की है। और देखा जाए तो ये जो नंबर है प्राइवेट स्कूल में थोड़ा सा कम है जिन्होंने इन पर्सन क्लास अटेंड नहीं की है। तो फर्स्ट ग्रेड के students thirty three point six percent and second grade के students is thirty two percent. Chart five, percentage of children with text books. तो ये एवरेज जो है ये अच्छा है, मतलब काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री है अगर देखा जाए तो। गवर्नमेंट स्कूल में 92.3% स्टूडेंट्स के पास अपनी टेक्स्ट बुक्स हैं अपनी क्लासेस की, और प्राइवेट में 90.7% स्टूडेंट्स के पास हैं। अब ट्यूशन डिपेंडेंट, अब प्राइवेट ट्यूशन के ऊपर डिपेंडेंसी जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है क्योंकि अब स्कूल में बच्चे जा नहीं रहे हैं तो पेरेंट्स को ये है कि पता नहीं ऑनलाइन क्लासेस से कितना ही समझ में पाते समझ पाते हैं उनके बच्चे, तो वो प्राइवेट ट्यूशन को काफ़ी अभी महत्व दे रहे हैं।
Thirty nine point two percent children जो हैं वो भी ट्यूशन्स पे डिपेंड है, ट्यूशन्स अटेंड कर रहे हैं। The proportion of the children with parents in low education category. अब लो एजुकेशन कैटेगरी और हाई एजुकेशन कैटेगरी क्या रखी गई है, वो पेरेंट्स जिन्होंने फिफ्थ या फिफ्थ से कम क्लास अटेंड एजुकेशन प्राप्त की है वो लो एजुकेशन में आते हैं, और जिन्होंने क्लास नाइन्थ या क्लास नाइन्थ से ज़्यादा एजुकेशन कर रखी है तो वो हाई एजुकेशन कैटेगरी में उनको रखा गया है। तो जो लो एजुकेशन कैटेगरी के पेरेंट्स हैं उनमें जो इजाफ़ा हुआ है वो है twelve point six percent points का इजाफ़ा हुआ है, मतलब ट्वेल्व पॉइंट सिक्स परसेंट बच्चे जो हैं वो ज़्यादा ट्यूशन अटेंड कर रहे हैं of low education category parents. और वो पेरेंट्स जो हाई एजुकेशन कैटेगरी में आते हैं उनके जो बच्चे हैं वो seven point two percent point से इंक्रीज़ हो गए हैं जो ट्यूशन अटेंड कर रहे हैं। Digital divide. From having no experience of pre-primary class to the lack of access to the digital devices, the pandemic has left the youngest entrants in the Indian formal education system particularly vulnerable, vulnerable and not addressing their specific needs can have grave consequences, says the survey. सर्वे के अकॉर्डिंग अगर जो स्टूडेंट्स हैं वो काफ़ी चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, चाहे वो लैक ऑफ स्मार्टफोन्स की वजह से हो या कनेक्टिविटी इशू की वजह से हो, अभी तक वो उन्होंने कोई इन पर्सन क्लास अटेंड नहीं की, अभी स्कूल नहीं गए हैं, तो इसकी वजह से उनके एजुकेशन पे तो इफेक्ट पड़ ही रहा है। अगर हमने वल्नरेबल हो गया है एजुकेशन सिस्टम, अगर हमने इस पर ध्यान नहीं दिया तो हमें ग्रेव कॉन्सिक्वेंसेस के लिए रेडी रहना पड़ेगा, वो इनएविटेबल है। अब सुमन भट्टाचार्य जो डायरेक्टर है A C R research A S C R research centre की, उन्होंने बताया कि क्लास फर्स्ट और सेकंड में अगर जो तीन बच्चे हैं तो उसमें से एक बच्चे ने आज तक इन पर्सन क्लास अटेंड नहीं की है। ये काफ़ी डराने वाली बात है अगर देखा जाए तो। अमोंग और गवर्नमेंट स्कूल में जो स्टूडेंट्स हैं उनका परसेंटेज है thirty six point eight percent जिन्होंने आज तक इन पर्सन क्लास अटेंड नहीं की, और प्राइवेट स्कूल में नंबर thirty three point six percentage है। ये जो students who entered the school system after the pandemic will require time to settle down and get ready for the formal education system. This is essential as the students do not even have the experience of pre-primary schools or anganwadis. कभी आंगनवाड़ी नहीं गए, प्री प्राइमरी में नहीं गए, तो प्राइमरी में आएंगे, डायरेक्टली स्कूल में आएंगे तो उनको टाइम लगेगा सेटल होने में, क्योंकि आज तक उनको कोई एक्सपीरियंस रहा ही नहीं है। और ये बहुत चिंता वाली बात है कि जो यंगेस्ट लर्नर्स हैं उनको टेक्नोलॉजी का एक्सेस भी नहीं मिला है इतना, और क्लास फर्स्ट और सेकंड में जो स्मार्टफोन अवेलेबल्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ थर्ड ऑफ द चिल्ड्रन जो हैं क्लास फर्स्ट और सेकंड उनको ही अवेलेबल हैं।
ज़्यादा बच्चों को स्मार्टफोन्स देते भी नहीं है बोल के कि बच्चों को स्मार्टफोन्स नहीं देने चाहिए, तो एक ये भी पॉइंट है। While the percentage of the enrolled children having at least one smartphone at home has risen from 36.5% to 67.6% between 2018 and 2021. जैसा कि आप लोगों को ध्यान होगा, जब पेंडेमिक स्टार्ट हुआ तो ये काफ़ी न्यूज़ चली थी कि लोगों के घर में स्मार्टफोन्स भी नहीं है, तो डिजिटल क्लासेस, ऑनलाइन क्लासेस कैसे अटेंड कर पाएंगे। तो उस टाइम पे काफ़ी लोगों ने स्मार्टफोन्स खरीदे थे ताकि उनके बच्चे क्लासेस अटेंड कर पाएँ, तो ये नंबर काफ़ी इंक्रीज़ हुआ था। लेकिन इनमें से क्लास फर्स्ट सेकंड के जो स्टूडेंट्स हैं उनमें सिर्फ ninety nine point sorry nineteen point nine percent students के पास ही पूरा एक्सेस होता है स्मार्टफोन का जब भी उनको ज़रूरत हो। और ये जो नंबर है ये धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है with thirty five point four percent students in class ninth and above having constant access. Falling behind. Sixty five sixty five point four percent teachers जो हैं उनको प्रॉब्लम आ रही है कि जो बच्चे हैं वो अच्छे से कैच नहीं कर पा रहे हैं, जो भी लर्निंग आउटकम है वो अच्छा नहीं आ रहा है। तो ये एक बहुत सीरियस प्रॉब्लम है, इस, इसको अर्जेंटली डील करने की ज़रूरत है। नेशनल अचीवमेंट सर्वे के अकॉर्डिंग जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने किया था उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट टीचर्स और फील्ड इन्वेस्टिगेटर्स ने मिलकर किया था पूरी कंट्री में। इसमें क्या किया गया था कि जो स्टूडेंट्स थे प्राइमरी ग्रेड के प्राइमरी ग्रेड के जो स्टूडेंट्स थे उनको कुछ क्वेश्चंस दिए गए थे बेसिक कॉम्प्रिहेंशन के और न्यूमेरिकल स्किल्स के, और इसमें उन बच्चों ने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया था, वो उनको अच्छे से नहीं कर पा रहे थे, तो ये एक टेंशन वाली बात है। और ए ए एस ई आर सर्वे से हमें कोई Learning Outcomes के बारे में कोई ठीक से पता नहीं चल पाया है, लेकिन मार्च 2021 में कर्नाटका में एक सर्वे किया गया था जिसमें ट्वेंटी थाउजेंड चिल्ड्रन जिनका age group five to fifteen years था, उसमें पाया गया था कि जो बच्चों की फाउंडेशनल स्किल्स है वो काफ़ी ज़्यादा गिरी हैं, वो काफ़ी ज़्यादा पीछे रह गए हैं, फाउंडेशनल स्किल्स उनकी अच्छी नहीं हैं और specially in the lower primary grades. तो ये हमें इस पर काफ़ी ध्यान देने की ज़रूरत है कि जब बच्चे घर कॉल स्कूल में वापस जाएं या स्कूल में पहली बार वापस जाएं तो उन पर ध्यान दिया जाए ताकि उनकी फाउंडेशनल स्किल्स या जो दू, जो दूसरी बाकी स्किल्स हैं वो ठीक हो सकें। Silver lining. The report captured a decline in the proportion of the children not currently enrolled in the five, 15 to 16 age group, the one in which the risk of dropping out is the highest. अब यहाँ पे एक अच्छी बात ये देखने को मिली कि 15 टू 16 एज ग्रुप में काफ़ी बच्चे होते थे जो स्कूल से ड्रॉप आउट कर लेते थे, अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू नहीं करते थे। ये नंबर यहाँ पे अब डिक्रीज़ हुआ है। इन 2010 जो प्रोपोर्शन था 15 टू 16 ईयर्स ओल्ड जो ड्रॉप आउट कर रहे थे स्कूल से वो 16.1% था। उसके बाद में जब गवर्नमेंट ने इस बात पे इस बात को बढ़ावा दिया कि यूनि जो एजुकेशन है वो सबको लेनी चाहिए, उन्होंने यूनिवर्सलाइज किया सेकेंडरी एजुकेशन को, तो जो नंबर था वो कम होता गया। 2018 में वो 12.1 परसेंटेज था।
और ये जो नंबर है ये और भी कम होता जा रहा है। ट्वेंटी ट्वेंटी में नाइन पॉइंट नाइन परसेंट था और ट्वेंटी ट्वेंटी वन में six point six one percent रहा है। तो ये नंबर तो कम हो रहा है, तो ये तो एक अच्छी बात है जो हमें देखने को मिली है। और सर्वे के अकॉर्डिंग ninety one point nine percentage students जो एनरोल्ड हैं उनके पास टेक्स्ट बुक अवेलेबल हैं, तो ये भी एक अच्छी बात है, जैसे कि हमने पहले भी सुन जाना था इस बारे में, अभी पढ़ा था, डिस्कस किया था। But only about a third of the children in grade first and second of yet to reopen schools reported having received learning materials, print और वर्चुअल वर्कशीट्स, ऑनलाइन और रिकॉर्डेड क्लासेस और learning related videos from school. तो जो स्कूल्स हैं जो अभी तक खुले नहीं हैं वो लर्निंग मटेरियल स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करा रहे हैं, लेकिन देखा जाए तो ग्रेड फर्स्ट और सेकंड में सिर्फ thirty three point five percent student जो हैं वो उन्होंने रिपोर्ट किया कि उनको लर्निंग मटेरियल जो है स्कूल से मिल रहा है। तो ये तो अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। सो दिस वाज ऑल। हमने जाना कि जो एजुकेशन सिस्टम है वो कैसे अफेक्ट हुआ है, लर्निंग कैसे इफेक्ट हुई है Covid19 की वजह से। हमने सर्वे के बारे में जाना। आई होप आप लोगों के डाउट्स इस बारे में क्लियर हुए होंगे और आपको ए एस ई आर के बारे में पता चला होगा, उसका काम समझ में आया होगा। तो अब देखते हैं गवर्नमेंट क्या करती है, स्कूल्स कब खुलेंगे तो लर्निंग सिस्टम जो है वो इम्प्रूव होगा, कितना टाइम लगेगा, इसी बारे में जानने की हमें मतलब हम उम्मीद करते हैं कि सब कुछ अच्छा हो जाए। So thank you guys for watching our video. Subscribe our channel EduMandala and do join us on Telegram. जो लिंक है Telegram चैनल का वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आपको जो वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन में टाइम टू टाइम मिल जाएंगी। और आप हमारा ऐप EduMandala उसको भी डाउनलोड कीजिए, वो आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। Thank you so much.